गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं Sharmeen आप लोगों को पढ़ाने जा रही हूँ ECLIPSES. ECLIPSES एक्चुअली में इसको हिंदी में हम लोग ग्रहण कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रहण। जब कोई भी प्रकाश की किरणों के रास्ते में कोई भी चीज़ अगर आ जाती है, यानी कि तो पता है आपको कि शेडो बनता है, यानी कि एक तरह का रास्ता, खूब ज़्यादा LIGHT आ रही है और आगे में बीच में उस LIGHT के बीच में कोई चीज़ आ गई, है ना। तो जब कोई चीज़ आ गई तो क्या हो गया, सामने जो स्क्रीन होगा उस पर या तो अंधेरा हो जाएगा उतना दूर तक, या उस पर उसका शेडो बन जाएगा। तो इसी को हम लोग बोलते हैं ग्रहण। आपको पता है कि सूरज जो है वो एक बिल्कुल स्टिल है, वो नहीं घूमता है, लेकिन और वो उसके अंदर से बहुत सारी रेज निकलती है, हीट और LIGHT निकलती है, और उसके चारों तरफ बहुत सारे प्लैनेट्स जो हैं वो घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, मालूम है ना। कभी-कभी क्या होता है कि ऐसे घूमते घूमते सन के आगे में कोई चीज़ आ जाता है, जैसे कि अर्थ आ गया, हाँ, तो अर्थ आ गया और उधर मून है, मून अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, तो क्या हो गया, जो LIGHT मून को पड़नी चाहिए थी वो तो नहीं पड़ती है, वहाँ पर उतना दूर तक बीच में अर्थ आ गया, तो क्या हो गया कि पूरा अंधेरा हो गया, यानी चाँद को ग्रहण लग गया। क्या बोलते हैं, आज तो चाँद को भाई ग्रहण लग गया, सूरज की LIGHT नहीं आ रही है चाँद पर, तो चाँद को ग्रहण लग गया, है ना। इसी तरह से फिर घूमते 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 क्या होगा, कभी अर्थ बीच में आ जाता है तो मून पर अंधेरा हो जाएगा, है ना। तो क्या बोलेंगे कि आज धरती पर ये हो गया, जैसे मून बीच में आ गया तो अर्थ पे अंधेरा हो गया, क्योंकि सूरज की LIGHT जो है ना वो उन रास्तों को रोक देती है, तो हम लोग बोलते हैं आज सूरज ग्रहण लग गया, है ना, या चाँद ग्रहण लग गया। तो lunar एक्लिप एक्लिपनेस हो गया, चाँद ग्रहण, और solar, आप जानते हो सन को solar भी बोला जाता है, तो solar एक्लिप्स। तो क्या होता है कि आपको पता है कि जितने भी प्लैनेट्स हैं अर्थ और बहुत सारे different moons, earth and the different planets जो हैं वो चक्कर काटते रहते हैं। किसके जगह पे चक्कर काटते रहते हैं? सूरज के जगह पर चक्कर काटते रहते हैं, और वो सब नॉन ल्यूमिनस होते हैं, ओपेक होते हैं। लेकिन ECLIPSES जो जो ग्रहण है वो तब कॉस्ट करता है जब अर्थ क्या होता है, कैसे ग्रहण लगता है, जब धरती और चाँद अपना अपना शेडो जो है वो बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? क्योंकि सूरज के बीच में यही दोनों आ जाता है, कभी चाँद आ जाएगा, कभी धरती आ जाएगी, कभी तो क्या होगा, दोनों सूरज की रोशनी को रोक लेते हैं। और इन्हीं के पोजीशन, कैसा पोजीशन आ रहा है, क्योंकि आपको पता है चाँद सब, सूरज जो है वो सन बहुत बड़ा है, बहुत ही बड़ा है, और चाँद जो है वो थोड़ा धरती से छोटा है। तो किस जैसा कैसा कैसा पोजीशन होगा, वो किस किस तरह से कौन कौन सा एरिया को कवर करते हैं, और जहाँ पर भी सूरज की LIGHT नहीं पहुँचती है वो क्या बोलते हैं हम लोग कि आज तो ग्रहण लग गया। और उसका पूरा आजकल तो खैर इतना डेवलप कर गया कि आपको टाइमिंग वाइमिंग सब कुछ पता चल जाता है कि कितने बजे से कितने बजे तक ग्रहण लगेगा, क्योंकि पूरा हिसाब किताब एस्ट्रोलॉजर जो हैं, जो एस्ट्रोनॉमिस्ट लोग होते हैं, जो ये सब काम करते हैं, वो पूरा साइंटिस्ट लोग बड़े बड़े पूरे पता लगा ले, लगाते हैं, वो पूरा टेलीस्कोप से देख देख करके, है ना। लेकिन पहले ये सब कुछ नहीं पता था। पहले लोग बहुत डरते थे कि अंधेरा हो गया, अब क्या हो गया, अब अब क्या होगा, तो पूजा वगैरह होने लगती थी, सब लोग दुआ वगैरह पढ़ने लगते थे। फिर कहते थे प्रेग्नेंट औरत बाहर नहीं जाएगी, उसको कुछ हो जाएगा, मतलब बहुत तरह की मिथ्स थी ऐसी ऐसी कि बहुत ख़राब। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लोग उतना पीरियड में खाना नहीं खाते थे, जब सूरज ग्रहण लग गया उससे पहले नहाते थे, बाद में नहाते थे, वो उतना पीरियड जैसे लगता था कि एकदम है, ठीक है, थोड़ा बहुत सच्चाई है इसमें। सच्चाई इसलिए है कि उसमें कुछ ऐसे हार्मफुल रेजेज आती हैं जो कि आपके बॉडी को या आपको आप इस तरह से आप बाहर रहिएगा तो आपके बॉडी को पेनिट्रेट करके आपकी रेज जो है आपके बॉडी के ऑर्गन्स को डिफॉर्म कर सकती है, कुछ ख़राब कर सकती है। बस यही रीज़न है, ऐसा कुछ नहीं है कि उस पीरियड में कुछ होता है। फिर आपको नंगे आंखों से कभी भी नेकेड आई से सूरज की तरफ नहीं देखना चाहिए, ऐसे भी नहीं देखना चाहिए, और चांद ग्रहण के टाइम या सूरज ग्रहण के टाइम तो और भी नहीं देखना चाहिए, इसलिए कि बहुत हार्मफुल रेजेस आपकी आँख को ख़राब कर सकती है। और ये शेडोज़ जो अप, जो अर्थ मून और प्लैनेट्स है सोलर सिस्टम में, यही इन्हीं का शेडो जो बस पड़ता है। आपको मालूम है कि सूरज तो बिल्कुल भी नहीं घूमता है, वो तो एक जगह रहता है, लेकिन जो भी अर्थ हुआ, मून हुआ या जो भी प्लैनेट्स है, ये घूमते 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 अपने जो रिवॉल्व करते हैं, ये कभी भी सूरज के नज़दीक, सूरज के बीच में आ जाते हैं, सूरज के रेस के बीच में आ जाते हैं, तो उतना पोर्शन ब्लॉक हो जाता है और उनका शेडो जो है कभी अर्थ पर पड़ता है, कभी मून पर पड़ता है, जिसकी वजह से अंधेरा जाता है। साइंटिफिकली यही बात है और ऐसा कुछ इसमें बात नहीं है। तो सोलर एक्लिप्स में क्या होता है, अब आप देख लीजिए डायग्राम। ये देखिए चांद है, ये ये सूरज है, सन है और ये अर्थ है, और बीच में क्या है, मून है, है ना। यानी कि ऐसा ये लोग रिवॉल्व कर रहे हैं। रिवॉल्व करते करते क्या हो जाता है कि चांद जो है वो बीच में आ जाता है। अब इधर जो सूरज की रेज जितनी भी पड़ रही है वो जहाँ तक मून है उतना पोर्शन तो बिल्कुल अंधेरा हो जाएगा ज़मीन पर। तो उस एरिया में जो जो जगह है धरती पे उतने पोर्शन में जहाँ पर अंधेरा, वहाँ पर कौन कौन सी जगह, ये तो नहीं है ना कि आज इंडिया में ग्रहण लगा तो पूरे वर्ल्ड में ग्रहण लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो रोटेशन में जो एरिया पड़ेगा वहाँ पर अंधेरा हो जाएगा, बाकी जगह कुछ असर नहीं होगा, नॉर्मल रहेगा। तो यही चीज़ को हम लोग बोलते हैं सोलर एक्लिप्स। क्या हो गया कि आज धरती पर बहुत बुरी तरह से ग्रहण लग गया है। तो ये डायग्राम्स आप लोग एकदम बना लीजिए। देखिए सन को हमेशा स्टिल बनाइएगा, जब भी होगा या तो मून होगा या अर्थ होगा। तो सूरज है, जब solar ECLIPSES होता है तो उसमें क्या होता है, मून बीच में याद आ जा, मून जो है वो बीच में आ जाता है। आप इसको कैसे याद रखिएगा, संडे के बाद मंडे होता है ना, तो जो solar ECLIPSES होगा उसमें क्या आ जाएगा, मून बीच में आ जाएगा, यानी एम से मंडे और एस से सन। तो solar ECLIPSES में क्या हो जाता है, मून बीच में आ जाता है। किसके बीच में आ जाता है, अर्थ और सन के बीच में मून आ जाता है। तो आपके मून जो है वो ब्लॉक कर देता है सनलाइट को, और मून का पूरा जहाँ पर जहाँ जहाँ पे अंधेरा होगा उसका शेडो कहाँ पर पड़ेगा, आपका अर्थ में पड़ेगा, है ना। अगर पूरा शेडो, अगर कभी ऐसा होता है कि पूरा शेडो अगर पड़ जाएगा, इस तरह से LIGHT का आ रही है पोजीशन इस तरह के, तो आपको पूरा टोटल solar ECLIPSES हो जाएगा, यानी कि सन जो है वो बिल्कुल भी पूरा ढक जाएगा मून से, और हम लोगों को अर्थ के पास से कुछ एरिया नज़र नहीं, नहीं मतलब नज़र नहीं आएगा, सूरज नज़र नहीं आएगा। ये कब होता है, जब बहुत नज़दीक हो जाता है ना, यानी क्या नज़दीक हो जाता है, मून रिवॉल्विंग करते करते ऐसे पोजीशन में। तो ये सब आप लोगों को तो आजकल जो है इतना टेक्नोलॉजी और साइंटिफिक साइंटिस्ट लोगों ने इतना डिस्कवर कर दिया कि आपको एक दिन पहले ही पता चल जाता है पेपर में, न्यूज़ में कि कल है solar ECLIPSES है, तो आप लोग अलर्ट हो जाइए, ध्यान रहिए। सिर्फ इसलिए कि आप लोग को अचानक अगर ये अंधेरा हो जाए तो आप लोग घबरा नहीं जाए, इसलिए अब सारा चीज़ तो पता चल जाता है। और अगर, अ, कुछ अर्थ का कुछ ही पोर्शन अर्थ पे रहता है तो उसे हम लोग बोलते हैं पार्शियल शेडो, अगर आता है तो उसे हम लोग बोलते हैं पार्शियल solar ECLIPSE, है ना। तो क्या होता है, सूरज तो इतना बड़ा होता है कि उसका तो हमेशा कोई ना कोई पार्ट ही मून से कवर होगा। ऐसा नहीं होता कि पूरा सन कवर हो जाए, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि, अ, कभी-कभी इस तरह से होता है कि कुछ न्यू मून डे के दिन के solar ECLIPSE जो है वो, मतलब अगर solar ECLIPSE जब भी होता है वो न्यू मून डे के दिन, जिस दिन जो है आपका चाँद हल्का सा, जैसे आप फेजेस ऑफ मून में पढ़ते हो ना, न्यू मून डे, फिर नया तीस दिन के बाद एक नया निकलता है, फिर वो धीरे धीरे बढ़ता है, फिर हाफ होता है, फिर फुल होता है ना। तो जो न्यू मून डे होता है जनरली उसी दिन solar ECLIPSE होता है, और ऐसा कुछ भी नहीं है। और हम लोग को प्रिकॉशन लेना चाहिए कि कभी भी अगर ग्रहण लग रहा है तो हम लोग को डायरेक्टली सन की तरफ नहीं देखना चाहिए, क्योंकि हमारे आँख को डैमेज कर दे, कर देती है। एक्सरे वाला जो कागज़ होता है ब्लैक कलर वाला, उसमें आप देख सकते हो, या बहुत सारा स्पेक्टिकल्स ग्लासेस मिलते हैं, उसको, उसको उससे आप देख सकते हो। और या कुछ स्पेशली आप देखोगे जब ये सब का इंतज़ाम होता है तो बहुत सारा मार्केट में मिलने लगता है, है ना। तो उससे आप solar ECLIPSE देख सकते हो। डायरेक्ट आँख पर आप देखोगे तो वो अजीब तरह से आपकी आँख को इरिटेट करेगी, मतलब आँख आपका जलन जैसा होने लगेगा और आँख को नुकसान पहुँचेगा, क्योंकि हमारे आँख का इतना ये नहीं है पावर कि हम उस, उसको बर्दाश्त कर सकें।
तो आप याद रखिएगा कैसे कि जब सोलर एक्लिप्स होता है तो सोलर यानी एस के बाद संडे के बाद क्या आता है, एस से संडे मंडे, तो उसमें तुरंत लिख दीजिएगा मून बीच में आ जाता है, यानी मून का डायग्राम बीच में बनाइएगा और अर्थ का थोड़ा सा बड़ा बनाइएगा। उस तरह से देखिए कि इतना दूर तक LIGHT सीधे जा रही है और जब वो पॉइंट है मून को, जहाँ पर मून जो है मून के तक LIGHT जा रही है और बाकी उतना ढक दिया मून ने, यानी सूरज की रोशनी को मून ने उतना ढक दिया, तो उतना पोर्शन अर्थ पर क्या हो रहा है, अंधेरा हो रहा है, अंधेरा हो रहा है यानी क्या हो गया, सूरज ग्रहण लग गया, सूरज को ग्रहण लग गया यानी सूरज की LIGHT को आने नहीं दिया अर्थ पर, है ना, और अर्थ पर उतना पोर्शन अंधेरा हो गया। समझ में आ गया। इसी तरह से बस आपको फिर lunar एक्लिप्स देख लीजिए। lunar एक्लिप्स यानी चाँद ग्रहण, इसमें सन तो बिल्कुल एक जगह खड़ा रहेगा। अब इसमें क्या होता है कि चक्कर लगाते लगाते अर्थ बीच में आ जाता है। हाँ, अर्थ क्या होता है, अर्थ बीच में आ जाता है। तो इसमें हम अर्थ जब बीच में आ जाएगा तो होगा lunar एक्लिप्स। इसमें क्या होता है, अर्थ जो है वो सन और मून के बीच में आ जाता है और तीनों एक स्ट्रेट लाइन में हो जाते हैं। तो मून इस मून तो छोटा होता है, उस पर पूरा अर्थ का शेडो आता है और मून हमको दिखाई नहीं देता है, मून हमको अंधेरा जैसा हो जाता है और ना। अर्थ से हमको जैसे हम लोग अभी कभी कभी देख लेते हैं शाम में चाँद है, जब ग्रहण रहेगा तो हमें चाँद जो है नज़र नहीं आएगा, और हल्का अगर ग्रहण पड़ेगा तो कुछ पोर्शन पे LIGHT पड़ेगी तो हमें नज़र आएगा। और ये जनरली होता है फुल मून डे में। lunar एक्लिप्स जनरली जब भी लगता है फुल मून डे। आजकल तो जितना इतना साइंस डेवलप कर गया है कि एस्ट्रोनॉमर्स लोग जो हैं वो पहले ही पता लगा लेते हैं, वो हिसाब किताब जोड़ते रहते हैं, ऐसे घूमा घूमा इसी चीज़ में लगे रहते हैं। प्रैक्टिकली वो लोग पूरा अम, क्या बोलते हैं, सब कुछ ध्यान में रखते हुए मशीन वगैरह से देखते हैं, दूरबीन से, टेलीस्कोप से, वो दो लोग देख देख के वो लोग पहले ही बता देते हैं कि फ़लाने दिन जो है सूरज ग्रहण लगेगा और इतने से इतने टाइमिंग के बीच में लगेगा, है ना। और ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन पहले लोग इसको नहीं समझते थे, जादू टोना सोचते थे पता नहीं क्या हो गया, है ना। लेकिन अब ऐसा कुछ कुछ अब बहुत डेवलप कर गया, अब हर चीज़ साइंटिफिकली प्रूफ हो गई है कि क्या क्यों होता है ये सब, सूरज ग्रहण क्यों होता है, चाँद ग्रहण क्यों होता है, है ना। ये सूरज ग्रहण इस सोलर एक्लिप्स तब होता है जब मून बीच में आ जाता है अर्थ के, है ना, और सन के, तो अर्थ पर अंधेरा हो जाता है। और lunar एक्लिप्स क्या होता है, जब अर्थ ही बीच में आ जाएगा तो चाँद पर ग्रहण लग जाएगा, यानी कि चाँद हमें नज़र नहीं आएगा क्योंकि चाँद पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंचेगी। तो ये आज एक्लिप्स के बारे में अच्छे से समझ लीजिए, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आपको लगेगा, लेकिन जो मैंने बताया संडे के बाद मंडे आता है, तो अगर सोलर एक्लिप्स होगा तो उसमें मून आ जाएगा बीच में, तुरंत याद रखना, और अर्थ तो आपको बनाना ही है। और जब lunar एक्लिप्स लगेगा तो उसमें आप क्या कर दीजिएगा, बीच में अर्थ ला दीजिएगा और साइड में मून चला जाएगा। माने मून और अर्थ ही घूमेगा इधर उधर, सन को नहीं घुमाना है, सन जो है अपने जगह पे ही रहेगा। तो ये एक तो मैंने बता दिया है क्लू, जैसे सन सोलर एक्लिप्स में क्या चीज़ बीच में आएगा, मून। मून कैसे संडे के बाद मंडे होता है, तो एम से याद रखना। और lunar एक्लिप्स में अर्थ बीच में आ जाएगा, है ना। तो बस ये दोनों डायग्राम अच्छे से बनाइए साइंस की कॉपी में, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमेशा बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं कि सोलर एक्लिप्स में बीच में क्या आता है, मून lunar एक्लिप्स में बीच में क्या आता है। कभी बीच में सन घुसा देते हैं, गलत बात। सन तो बिल्कुल ही नहीं, सन तो घूमता ही नहीं है, सन तो एक जगह स्टिल खड़ा है, उसकी तो रेज आ रही है, उसकी रेज को ही बीच में ब्लॉक कर देता है। कभी अर्थ ब्लॉक कर देता है तो lunar एक्लिप्स हो गया, कभी मून ब्लॉक कर देता है तो सोलर एक्लिप्स हो गया। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और इसके डायग्राम्स को अच्छे से बनाइए, ऑरेंज कलर और येलो कलर से सन बनाइएगा, अर्थ को थोड़ा ब्लू और ग्रीन में बनाइएगा, क्योंकि अर्थ को हम लोग वैसे ही ब्लू प्लेनेट कहते हैं। और चाँद को आप लोग हल्के ये LIGHT येलो कलर से बनाइएगा और तीनों का डायरेक्शन लिख दीजिएगा, कैसे कैसे LIGHT आ रही है, और जितना पोर्शन पे LIGHT नहीं आ रही है उतना ही शेडो जो है वो हमारे अर्थ पर या मून पर पड़ेगा। तो टेक केयर, ध्यान से पढ़िए, इसका डायग्राम बना के याद कीजिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Okay, take care.